हाँ दोस्तों, तो ये काफ़ी बुरी न्यूज़ है हम सभी जियो यूज़र्स के लिए। जियो ने फाइनली ढाई साल बाद अपना टैरिफ प्लान्स जो है हाइक कर दिया है, यानी कि सेम सर्विसेज के लिए आपको ज़्यादा पे करना पड़ेगा। यानी कि आप जो 28 दिन का या छप्पन दिन का या चौरासी दिन का जो रिचार्ज करते हैं वो सारे प्रीपेड एंड पोस्टपेड प्लान्स पर आपको ज़्यादा पे करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर स्क्रीनशॉट ऐड कर दे रहा हूँ, आप स्क्रीन पॉज करके भी चेक कर सकते हैं एंड वीडियो पर बने रहिए पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए। तो आइए एक एक करके प्लान्स देख लेते हैं कितना प्राइस बढ़ा है। तो सबसे पहले आता है वन फिफ्टी फाइव रुपीज़ का जो प्लान था, मतलब सिर्फ जिसमें unlimited call and two G B का नेट मिलता था इंटरनेट, तो वो बढ़ा के अभी कर दिया गया है वन एटी नाइन रुपीज़, यानी कि काफ़ी ज़्यादा हाइक देखने के लिए मिल रहा है। उसके बाद आते हैं टू ज़ीरो नाइन का, यानी कि एक जी बी पर डे वाला जो प्लान था वो टू फोर्टी नाइन यानी कि चालीस रुपये का हाइक देखने के लिए मिल रहा है। टू थर्टी नाइन इसमें साठ रुपये का हाइक देखने के लिए मिल रहा है, यानी कि डेढ़ जी बी पर डे के लिए आपको टू नाइन्टी नाइन यानी कि साठ रुपये एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। Two zero nine and two three nine ये मोस्ट पॉपुलर प्लान है जियो का। उसके बाद सारे ही प्लान्स आप चेक कीजिए एक एक करके। यहाँ पर देखिए सिक्स सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का जो डेढ़ जी बी पर डे चौरासी दिन का था उसको बढ़ा के सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का कर दिया गया, यानी एक सौ तैंतीस रुपये का हाइक देखने के लिए मिल रहा है। एंड सेवन वन नाइन का जो प्लान था वो एट फिफ्टी नाइन का कर दिया गया है, मतलब काफ़ी ज़्यादा हाइक देखने के लिए मिला एक सौ चालीस रुपये का। एंड एक एक करके सारे प्लान्स आप चेक कर सकते हैं। थ्री नाइन्टी फाइव का जो प्लान था उसमें से अनलिमिटेड फाइव जी को हटा दिया गया है एंड उसका प्लान भी बढ़ा के कर दिया गया है फोर सेवेंटी नाइन रुपीज़, यानी कि ऑलमोस्ट अस्सी रुपये का हाइक देखने के लिए मिल रहा है। उसके बाद डेटा एड ऑन प्लान्स जो था उसमें भी हाइक देखने के लिए मिल रहा है। एक जी बी डेटा का पंद्रह रुपये प्राइस था उसको उन्नीस रुपये किया गया है एंड पच्चीस रुपये का जो प्लान था उसको उनतीस रुपये किया गया है। एंड पोस्ट पेड प्लान्स आप स्क्रीन पॉज करके देख सकते हैं। एंड अनलिमिटेड फाइव जी के लिए जो सबसे बड़ा मुद्दा है हम लोगों का, थ्री नाइन्टी फाइव वाला जो प्लान था जिसमें हम लोगों को अनलिमिटेड फाइव जी मिलता था वो अभी देखने के लिए और नहीं मिलेगा। आपको अगर अनलिमिटेड फाइव जी चाहिए तो आपको at least two G B per day वाला कोई भी प्लान रिचार्ज करना पड़ेगा, नहीं तो आपको अनलिमिटेड फाइव जी सर्विसेज देखने के लिए नहीं मिलेगा। आपका जो डेटा है वो डेबिट होना स्टार्ट हो जाएगा। यानी कि एक क्लियर कट बात, two G B per day plan आपका फ़ोन पे एटलीस्ट होना चाहिए तो ही आपको अनलिमिटेड फाइव जी सर्विसेज देखने के लिए मिलेगा, वरना आपका जो डेटा बैलेंस है उसमें से डेबिट होना स्टार्ट हो जाएगा। फाइव जी में नेट वैसे भी ज़्यादा ही काटता है तो उसमें से डेटा करना स्टार्ट हो जाएगा। एंड तीन जुलाई से ये इफेक्टिव होगा, यानी कि तीन जुलाई रात बारह बजे के टाइम से ही ये स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको अगर पुराने प्लान्स पर आपको टिके रहना है तो आपको तीन जुलाई से पहले कोई भी प्लान से अगर रिचार्ज कर लेते हैं, मतलब जैसे कि टू जी बी पर डे वाला प्लान अभी रिचार्ज कर लेते हैं तो ही तीन जुलाई के बाद आपको अनलिमिटेड फाइव जी मिलेगा। मगर डेढ़ जी बी वाला प्लान अगर आप रिचार्ज करके रखते हैं तो तीन जुलाई के बाद वो काम नहीं करेगा, वो अनलिमिटेड फाइव जी का सर्विस डिसकंटिन्यू हो जाएगा आपके फ़ोन पर।
एंड अगर आप मल्टीपल टाइम पर 395 वाला रिचार्ज करके रखते हैं अनलिमिटेड 5G use करने के लिए, तो ये पॉसिबल नहीं है। तीन जुलाई से पहले आपको अनलिमिटेड 5G देखने के लिए मिलेगा, तीन जुलाई के बाद से वो बंद हो जाएगा। आपका जो डेटा है सिक्स जी बी, वो डेटा जो कोटा है उसमें से डेबिट होना स्टार्ट हो जाएगा। एंड अगर आप कोई भी टू जी बी वाला रिचार्ज अभी से करके रखते हैं, यानी कि टू जी बी पर डे वाला रिचार्ज करके रखते हैं, तो डेफिनेटली तीन जुलाई के बाद भी आपको अनलिमिटेड फाइव जी का सर्विसेज देखने के लिए मिलेगा। एंड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए बाय।